साथियों, जो ये छह तथ्य है ना, यही आपको जीत दिला सकती है। इस वीडियो को जल्द से जल्द शेयर कीजिएगा। ये छह तथ्य के आधार पर हम लोग सरकार से मांग करते हैं कि CTET July वालों को हर हाल में मौका मिले। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी आपकी कंटिन्यू चल रही होगी। और जैसा कि साथियों, BPSC शिक्षक भर्ती जिसमें चेयरमैन सर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उसमें प्रॉपर बताया कि इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक जो भी चाहे वो अर्हता परीक्षा हो या प्रशिक्षण परीक्षा हो, जो भी इकतीस आठ तक उनका एग्जामिनेशन कंप्लीट हो जाता है, इवन रिजल्ट भले बाद में आए, लेकिन परीक्षा अगर इकतीस आठ तक कंप्लीट हो जाता है तय डेडलाइन के अंदर, तो वो सभी लोग फॉर्म को भरेंगे। लेकिन होता क्या है, उसी दिन शाम को नोटिफिकेशन जारी किया जाता है और उस नोटिफिकेशन में जो बात बोले थे ये, उससे बिल्कुल अलग हटके उसमें मेंशन किया जाता है कि आपको CTET पास होना अनिवार्य है। अब यहाँ पे जो CTET July वाले छात्र हैं उनको यहाँ पे बाहर कर दिया जाता है सीधे सीधे, और ये कहीं से सही नहीं है, इनको मौका मिलने ही चाहिए। हमने कल भी इस पे वीडियो बनाया, सैकड़ों कमेंट्स आए और सैकड़ों छात्रों का पर्सनली मैसेज भी आया, चाहे वो ईमेल के माध्यम से हो, और कहीं ना कहीं वो लोग तकलीफ में है और स्टडी भी उनकी प्रभावित है। और हो क्यों ना, क्योंकि वो लोग एलिजिबल हैं फिर भी उनको बाहर किया जा रहा है। तो आज हम लोग छह तथ्य के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। इस छह तथ्य के आधार पर सरकार अगर ईमानदारी पूर्वक काम करे और उनका नियत सही है तो बिल्कुल जुलाई वालों को मौका मिलेगा ही। और ये छह तथ्य आप लोगों का काम है सरकार तक पहुंचाना इस वीडियो को शेयर करके। तो चलिए उस छः पॉइंट को डिस्कस करते हैं कि आखिर क्यों जुलाई वालों को मौका मिलना चाहिए। तो चलिए उसको डिस्कस करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ये छः पॉइंट्स है, यहाँ पे देखेंगे छः पॉइंट्स को हम लोग डिस्कस करेंगे कि इसी के आधार पे कम से कम सरकार अपने सही नियत के अनुसार मौका दे दे सभी छात्रों को। तो चलिए एक एक करके सभी पॉइंट्स को यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि क्यों आखिर मौका मिले तो मिले। तो पहला जो पॉइंट है यहाँ पे, और सभी स्ट्रॉन्ग तथ्य हैं यहाँ पे, सबसे पहली बात आती है कि क्या जो बिहार सरकार है ये समय पे स्टेट आयोजित करवाती है। तो अब इसका नतीजा देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा कि शिक्षा विभाग द्वारा वर्ष 2011 में वाणिज्य संकाय के लिए स्टेट ली गई थी। ये 2011 की बात है। उसके बाद से ना 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, इक्की बार 19 में आता है, बीच में पूरा गैप, बिल्कुल सात से आठ साल गैप है। लेकिन उसके बाद 2011 के बाद 2019 में stet की एग्जाम होती है, लेकिन उसमें केवल विज्ञान, कला और भाषा के परीक्षा ली जाती है, उसमें वाणिज्य का लिया ही नहीं जाता है। चलिए वो तो हो गई कि वैकेंसी की बात। अब यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आता है इसका, तो उसमें भी आपका जो एग्जाम होता है वो सितंबर 2020 में एग्जाम होती है और आंसर की इसका अक्टूबर 2020 में आता है, जबकि फाइनल रिजल्ट इसका 2021 में आता है। तो पहला पॉइंट है कि आप लोग स्टेट टाइम से कराते नहीं हैं और छात्रों से बोलेंगे कि जब वैकेंसी आएगा तो आपके पास स्टेट होना चाहिए। पहला पॉइंट तो ये है कि यहाँ पे आप गलत हैं, जो सरकार है चाहे वो जो आयोग है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे है कि CTET पर निर्भर होना, क्योंकि अब जब स्टेट आपका समय से होगा नहीं तो छात्र CTET पर निर्भर हैं, जब CTET के एग्जाम होगा तो उसमें अपीयर होंगे। दूसरा पॉइंट ये हो गया।
तीसरा पॉइंट यहाँ पे है कि बीएड के बिना CTET, stet, btet क्या संभव है? ये सरकार को भी खुद सोचना चाहिए कि जो छात्र बीएड नहीं किए हैं वो CTET कहाँ से कर लेंगे। और आप डेट तय करते हैं कि इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक, इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक अगर जिनका भी बीएड का एग्जामिनेशन कंप्लीट हो जाता है वो लोग भी अपीयरिंग कैंडिडेट के रूप में फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो जिसका बीएड कंप्लीट नहीं हुआ है क्या वो CTET पहले कर चुका होगा? ये कहाँ तक संभव है? कुछ छात्र अगर अपीयरिंग किए भी होंगे तो अधिकांश छात्र नहीं किए होंगे, चूँकि आपका वैकेंसी रेगुलर आता नहीं है। तो दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये हो गया कि जब बीएड का मौका दे रहे हैं तो CTET वालों को भी मौका दीजिए। छात्र तो कोई दूसरा सवाल उठा नहीं रहे हैं यहाँ पे, जब एक को मौका दे रहे हैं तो दूसरा क्यों नहीं दे रहे हैं? और बात वही हो गई कि एक तरफ से आप उसको खाना दे रहे हैं या फिर थाली खींच ले रहे हैं। क्योंकि बीएड का जब मौका दिए हैं तो वही छात्र तो CTET नहीं किया होगा, तो जो CTET करेगा ही नहीं, एक बार बोले कि हाँ बीएड के थ्रू मौका मिल गया, CTET के थ्रू उसको बाहर कर दिए, तो ये कहीं से सही नहीं है। चौथा जो यहाँ पे पॉइंट है हम लोग का, रेगुलर शिक्षक भर्ती। क्या आप रेगुलर शिक्षक भर्ती देते हैं? चूँकि छात्र इस पर डिपेंड नहीं रहते हैं, वो कहीं ना कहीं मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं और अपना दूसरा रोज़गार भी सोचते हैं। तो जब आपका रेगुलर शिक्षक भर्ती आएगा नहीं तो उस stet CTET आपका समय पर होगा नहीं, तो छात्रों को जब भर्ती आती है तो उसमें मौका नहीं दे रहे हैं। अब दोबारा आपका शिक्षक भर्ती कब आएगा कब नहीं आएगा ये कोई नहीं जानता है। यही भर्ती समय से कंप्लीट हो जाए वो बड़ी बात है। तो इसमें आप मौका नहीं दे रहे हैं तो ये भी कहीं से सही नहीं है, बिल्कुल गलत बात है। पांचवा पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे होता है कि जब बीएड अपीयरिंग हो तो ctet July क्यों नहीं? क्योंकि जो बीएड करेगा वही तो सी CTET करेगा। तो जो ऑलरेडी बीएड में अपीयरिंग है तो क्या आपको लगता है कि सभी कैंडिडेट CTET कंप्लीट कर लिए होंगे? जी नहीं। तो अगर आप यहाँ पे बीएड का अलाउ कर रहे हैं और CTET का अलाउ नहीं कर रहे हैं तो फिर तो एक तरह से हुआ कि आधे रास्ते में उसको भेजे फिर रिटर्न मंगा लिए उसको। यानी जो बीएड अपीयरिंग है तो CTET तो पास है नहीं, तो जब तक दोनों में उसको मौका नहीं देंगे कि ctet July वाले भी शामिल हो और बीएड अपीयरिंग वाली शामिल हो, तो बीएड को कर दिए CTET को नहीं किए, तो ये कहीं से सही नहीं है। यहाँ पे भी इस आधार पे भी आपको मौका देना चाहिए। और जो अंतिम यहाँ पे है कि ctet July परीक्षा जो है आपका, चूँकि खुद आप ही डेट निर्धारित किए हैं, bpsc द्वारा कॉन्फ्रेंस किया गया, नोटिफिकेशन में भी मेंशन है कि जो अंतिम अर्हता तिथि है वो इकतीस आठ दो हज़ार तेईस से, मतलब कि इससे पहले आपका कोई भी एग्जामिनेशन है वो संपन्न हो जाना चाहिए। तो ctet July वाले तो जुलाई में इनका एग्जामिनेशन खत्म हो जा रहा है, तो इनको क्यों नहीं मौका दे रहे हैं? जबकि बीएड वाले बहुत लोगों का यहाँ पे आपका आ, लास्ट तक खत्म होगा तो उनको मौका मिल जाएगा, लेकिन उनको मौका मिलने से क्या फ़ायदा कि जब उनका CTET कंप्लीट ही नहीं है तो फिर तो वहाँ पे वो बाहर हो गए। तो ये जो छः पॉइंट हैं इसको ध्यान देना चाहिए चेयरमैन सर को, जो bpsc के चेयरमैन सर हैं, इसके अलावा शिक्षा विभाग के दीपक सर जो आपका सेक्रेटरी हैं, इसके अलावा आपका शिक्षा मंत्री को ध्यान देना चाहिए, मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री को भी संज्ञान लेना चाहिए। और ये छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ आप लोग बंद कीजिए। और यहाँ पे आप सरकार अगर ईमानदारी पूर्वक सही नीति से काम करना चाहती है तो बिल्कुल इनको मौका मिलना चाहिए। और यहाँ पे तो सरकार को सोचना चाहिए कि यहाँ पे अगर अधिक कैंडिडेट आएंगे तो अच्छे शिक्षक मिलेंगे, चूँकि ये नौकरी डायरेक्ट नहीं मांग रहे हैं, ये एग्जामिनेशन में बैठने का मौका मांग रहे हैं और एग्जामिनेशन पास करने के बाद अच्छे अच्छे शिक्षक मिलेंगे आपको। तो इन छः तथ्यों के आधार पे आपको ज़रूर मौका देना चाहिए CTET July वालों को, और ये लड़ाई अभी जारी रहेगी जब तक मौका नहीं मिल जाता है। आप लोग अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ये अच्छा तथ्य सभी आयोग के पास पहुंचे और इस पर एक्शन लिया जाए। जल्द ही मिलते हैं अपडेट, नए अपडेट के साथ में, तब तक के लिए चैनल बने रहे। धन्यवाद।